लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग का नाम सुनते ही दिमाग में एक पिक्चर बनती है, जैसे कि पेशेंट की उंगलियां गली हुई हैं, टेढ़ी हो रखी हैं, नाक फ्लैट हो रखी है और स्किन जगह जगह मोटी हो रखी है। लेकिन यही लेप्रोसी नहीं, यह तो एक जो लेप्रोसी का गंभीर रूप है वो लेप्रोसी है। लेप्रोसी कई तरह की होती है, हल्की लेप्रोसी भी होती है और ऐसी लेप्रोसी भी होती है जिसमें आपको पता भी नहीं चलता, सिर्फ एक सफ़ेद दाग होता है। तो इन्हीं जो सब तरह की लेप्रोसी उन्हीं के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। आज जो सबसे हल्की वाली लेप्रोसी है जिसको बोलते हैं indeterminate leprosy, उसके बारे में बात करूंगा। बहुत से दर्शकों ने लेप्रोसी के बारे में अनेक जानकारियां चाहिए और इसीलिए लेप्रोसी के बारे में तीन वीडियो पब्लिश करने जा रहा हूं। उसमें से आज जो है इस क्रम की पहली कड़ी है indeterminate leprosy. मैं हूं Dr. Shukla, एक dermatologist. ये जो मैं indeterminate leprosy की बात कर रहा हूं, इसके बारे में जानकारी होना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये ऐसी टाइप की लेप्रोसी है कि वो है तो बहुत हल्की, लेकिन अगर आपने इसकी जांच नहीं करवाई, अगर इसका पता नहीं चला और अगर इसका टाइमली इलाज नहीं हुआ तो इससे किसी भी तरह की लेप्रोसी बन सकती है। हो सकता है ये अपने आप बिल्कुल ठीक हो जाए और हो सकता है ये कोई गंभीर तरह की लेप्रोसी में बदल जाए। Indeterminate leprosy के बारे में मैं आपसे बात करूं डिटेल में, उससे पहले थोड़ी सी बात आपको लेप्रोसी के बारे में इन जनरल बताना चाहता हूं। लेप्रोसी एक लगने वाली बीमारी है, यानी इन्फेक्शियस डिजीज है। ये एक तरह के कीटाणु से, बैक्टीरिया से पैदा होती है, जिसे हम कहते हैं mycobacterium leprae. ये कीटाणु बहुत धीरे धीरे ग्रो करता है, धीरे धीरे डिवाइड होता है, इसलिए इसका जो इन्फेक्शन है बहुत स्लो इन्फेक्शन होता है और इसलिए बॉडी में एक दफ़ा ये प्रवेश कर जाए उसके बाद लेप्रोसी के लक्षण आने में बहुत समय लग सकता है। ये समय अक्सर पाँच साल होता है, लेकिन ये छः महीने से लेकर बीस साल तक कुछ भी हो सकता है। लेप्रोसी की बीमारी किसी को भी हो सकती है, लेकिन ज़्यादा चांसेस बच्चों में अगर हैं तो 10 से 15 साल के बच्चों को और बड़ों में 35 से 45 साल के लोगों को होती है। लेप्रोसी मैंने जैसे कहा कि बहुत धीरे धीरे फैलने वाली बीमारी है। लेप्रोसी बीमारी शुरू में लगती कैसे है? जो लेप्रोसी का मरीज होता है, जब वो छींकता है या खांसता है तो उसके छींक या खांसने से लेप्रोसी के बैक्टीरिया एम लेप्री बाहर निकलते हैं, बाहर निकल के हेल्दी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। लेकिन ये उस हेल्दी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश तभी करेंगे जब बहुत लंबा कांटेक्ट होगा, और लंबा कांटेक्ट होने के बावजूद भी ज़रूरी नहीं है कि उस व्यक्ति को लेप्रोसी हो जाए, क्योंकि लेप्रोसी सब डिपेंड करते हैं कि उस व्यक्ति की इम्यूनिटी कैसी है। और यहाँ से इम्यूनिटी से मेरा मतलब है कि वो इम्यूनिटी लेप्रोसी के बारे में है, लेप्रोसी के अगेंस्ट इम्यूनिटी कितनी है, जनरल इम्यूनिटी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। तो उस व्यक्ति की अगर इम्यूनिटी अच्छी है लेप्रोसी के अगेंस्ट में तो उसको हो सकता है लंबे कॉन्टैक्ट के बावजूद भी लेप्रोसी नहीं हो। तो आपको ये जान के शायद आश्चर्य होगा कि दुनिया की 95 परसेंट पॉपुलेशन है उसको लेप्रोसी नहीं हो सकती, क्योंकि जेनेटिकली यानी उनकी जीन्स में लेप्रोसी के लिए इम्यूनिटी है। इसलिए मैंने कहा कि अगर लंबा कांटेक्ट हुआ है उसके बावजूद भी पाँच परसेंट लोगों को ही लेप्रोसी हो सकती है जिनके अंदर इम्यूनिटी कमजोर है। तो अब ये जो indeterminate leprosy है उन्हीं लोगों को होएगी जिनकी इम्यूनिटी कमजोर है। किस व्यक्ति को कौन से तरह की लेप्रोसी होगी ये सब कुछ इम्यूनिटी पर डिपेंड करता है। अगर उसकी इम्यूनिटी थोड़ी कमजोर है तो उसको लेप्रोसी जो होगी उसका प्रकार होगा जो मैं आज डिस्कस करने जा रहा हूं, indeterminate leprosy या ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी। अगर उसकी इम्यूनिटी थोड़ी सी और ज़्यादा कमजोर होगी तो एक बीच की लेप्रोसी होगी जिसे बॉर्डर लाइन लेप्रोसी कहते हैं। अगर इसकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कमजोर होगी तो उसको लेप्रोसी होगी जिसको हम लेप्रोमेटस लेप्रोसी कहते हैं, जिसकी सारी पिक्चर शुरू में मैंने आपको बताई। तो आज अब indeterminate leprosy की बात करते हैं। लेप्रोसी का किसी को इन्फेक्शन हो जाता है तो उसके होने के कई महीनों बाद या कई सालों बाद उसके लक्षण नजर आते हैं। सबसे पहला जो लक्षण होता है वो ये होता है कि बॉडी में किसी भी जगह पे आपको पता नहीं चले ठंडे और गर्म चीज़ का। उसके बाद फिर आपको हाथ लगाने का भी पता नहीं चले और लेट स्टेज में जाके आपको दर्द का भी पता नहीं चले। और उसके बाद फिर एक पैच, एक सफ़ेद दाग सा आ सकता है उसी जगह पे। अब वो दाग जो है स्किन, नॉर्मल स्किन जो कलर है उससे थोड़े हल्के रंग का होगा और इस दाग पे ये आपको ठंडे गर्म का पता नहीं चलेगा। अब इस दाग को कोई भी देख के नहीं कह सकता कि आपको लेप्रोसी है, इसकी केवल जांच करने से ही पता चलेगा। Indeterminate leprosy का जो ये दाग है, जो हल्के रंग का दाग है, वो फेस पे हो सकता है, थाइस पे हो सकता है या आर्म्स पे हो सकता है। ज़्यादातर ये एक दाग होता है, लेकिन एक से ज़्यादा दाग भी हो सकते हैं। ये दाग स्मूथ होते हैं, लेकिन कभी-कदार इनके अंदर रिंकल्स से दिखाई पड़ सकते हैं आपको। 75% लोगों में ये दाग अपने आप ठीक हो जाते हैं और ये सब कुछ उनके इम्यूनिटी पर डिपेंड करता है। जैसा कि इस बीमारी का नाम है indeterminate leprosy, तो लेप्रोसी की अभी इनकी जो इम्यूनिटी है वो डिटरमिनेंट नहीं है, वो अभी कोई फिक्स नहीं हुई है। इसलिए इनकी अगर इम्यूनिटी इंप्रूव हो जाएगी और बिल्कुल अच्छी हो जाएगी तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी अपने आप बिना किसी treatment के। लेकिन अगर इम्यूनिटी इंप्रूव नहीं हुई और थोड़ा सा डिक्रीज हो गई तो फिर वो indeterminate leprosy से दूसरी तरह की लेप्रोसी में चला जाएगा, जिसको कहते हैं ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी। ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी में भी एक ही दाग होता है और एक दो और भी दाग हो सकते हैं, लेकिन वो दाग उठे हुए होते हैं और उसके आसपास जो नर्व होती है वो भी इन्वॉल्व हो सकती है। तो वो लेप्रोसी इस लेप्रोसी थोड़ी सी हल्की सी ज़्यादा गंभीर है। अगर इम्यूनिटी और फर्दर डाउन गई इनकी तो फिर ये बॉर्डर लाइन लेप्रोसी बन जाएगी। लेकिन इम्यूनिटी बहुत ही पुअर हो गई तो फिर उस केस में ये लेप्रोमेटस लेप्रोसी बन जाएगी, जिसका कि वर्णन मैं आपको अभी कर चुका हूं। इसलिए ये बहुत जरूरी है कि indeterminate leprosy स्टेज के ही बीमारी का पता चल जाए और उसका treatment हो जाए। अगर इस स्टेज पर treatment हो गया तो फिर वो लेप्रोमेटस लेप्रोसी या कोई दूसरी टाइप की लेप्रोसी नहीं बनेगी।
अब ये ज़रूरी नहीं है कि स्किन के ऊपर कोई भी अगर सफ़ेद दाग है तो वो indeterminate leprosy है। ये बहुत सोच समझ के डिसाइड करना पड़ता है कि ये लेप्रोसी है या और कोई बीमारी है, क्योंकि कुछ और बीमारियां ऐसी हैं जिन पे इस तरह के हल्के रंग के सफ़ेद दाग बन जाते हैं। और जो सबसे कॉमन बीमारी है जो अक्सर बच्चों में होती है उसको कहते हैं पिट्राइसिस एल्बा। इस पिट्राइसिस एल्बा के अंदर भी हल्के से सफ़ेद दाग बन जाते हैं और वो ज़्यादातर फेस पर होते हैं। लेकिन खास बात यह है, इनको पहचान यह है कि ये जो पिट्राइसिस एल्बा के दाग होंगे उसमें कोई सूनापन या जो ठंडे गर्म वाला फ़र्क है वो नहीं होता है। दूसरी एक और बीमारी है जिसके अंदर भी हल्के सफ़ेद रंग के दाग बन जाते हैं और वो बीमारी है पिट्राइसिस वर्सिकलर या टीनिया वर्सिकलर भी कहते हैं, और वो एक फंगल डिजीज है। उसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे दाग बनते हैं और वो दाग जनरली एडल्ट्स में होते हैं और चेस्ट पे होते हैं या बैक पे होते हैं या आर्म्स पे होते हैं, पर ये दाग बहुत सारे होते हैं और इन पे बहुत हल्के, बहुत ही बारीक ड्राई पाउडर की तरह के स्केल्स होते हैं या फ्लेक्स होते हैं और ये बड़े दाग भी बन सकते हैं मिलके। तो ये बिल्कुल अलग है और इसके अंदर भी कोई ठंडे गर्म का फ़र्क जो है वो आप आसानी से कर सकते हो, लेप्रोसी की तरह इसमें वो गायब नहीं होता है। तीसरी एक और बीमारी है जिसके अंदर भी हल्के सफ़ेद दाग हो सकते हैं और वो बीमारी है आप जानते हैं विटलिगो की। लेकिन विटलिगो के दाग तो आप सब जानते हैं कि सफ़ेद रंग के होते हैं, लेकिन विटलिगो जब शुरू होता है तो स्टार्ट में उसके भी दाग बहुत हल्के रंग के हो सकते हैं, बाद में चल के वो मिल्की वाइट बनते हैं। अब इस बीमारी की पहचान कंफर्म करने के लिए एक ही चीज़ है, वो है बायोप्सी। और बायोप्सी में स्किन का एक छोटा सा टुकड़ा लेते हैं, फिर उसकी जांच करते हैं और उससे कंफर्म हो जाता है कि भाई ये लेप्रोसी है और कोई बीमारी नहीं है। ये जो मैंने आपको indeterminate leprosy के लक्षण बताए हैं वो केवल आपकी जानकारी और अवेयरनेस के लिए बताए हैं, क्योंकि इसकी पहचान करना आसान नहीं है। इसकी पहचान केवल dermatologist ही कर पाएंगे और उनको भी अगर कभी ऐसी कोई डाउट हुआ तो हो सकता है उनको बायोप्सी लेना पड़े। अब बात करते हैं indeterminate leprosy के treatment की। जैसा मैंने पहले आपको कहा कि अगर ये डायग्नोस हो गया कि आपको indeterminate leprosy है तो इसका treatment लेना बहुत ही आवश्यक है। इसलिए आवश्यक है, जैसे मैंने आपको कहा कि नहीं अगर आपने किया तो हो सकता है कि आपको लेप्रोमेटस टाइप की भी लेप्रोसी हो सकती है। Treatment में हम लेप्रोसी के सभी treatment में हम मल्टी ड्रग थेरेपी देते हैं, एमडीटी देते हैं। मल्टी ड्रग थेरेपी का मतलब ये होता है कि एक से ज़्यादा दवाइयाँ एक साथ दी जाती हैं। एमडीटी दो तरह की होती है, एक पॉसीबैसिलरी लेप्रोसी के लिए और दूसरी मल्टीबैसिलरी लेप्रोसी के लिए। तो ये चूंकि पॉसीबैसिलरी लेप्रोसी है, बहुत कम कीटाणु इसके अंदर होते हैं, इसलिए इसमें पॉसीबैसिलरी वाला treatment देते हैं जो छः महीने का पूरा treatment होता है। ये treatment गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में बिल्कुल फ्री मिलता है और पूरे एक महीने का एक ब्लिस्टर पैक मिलता है। उस पैक के अंदर एक तो रिफेम्पिसिन के कैप्सूल होते हैं, दो कैप्सूल होते हैं। वो दो कैप्सूल एक साथ उसी दिन जब वो आपको दवाई मिलती है अपने सामने वो आपको खिला देते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं सुपरवाइज्ड थेरेपी बोलते हैं। दो कैप्सूल खिला देते हैं और एक गोली डेप्सोन की देते हैं।
उसके बाद फिर रोजाना आपको अपने आप एक गोली रोज डेप्सोन की लेनी पड़ती है। ये छः महीने की पूरी थेरेपी आपको लेनी है। इस बात का ध्यान रखें कि ये थेरेपी एक भी दिन मिस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये मिस हो जाती है तो ये दवाइयाँ काम करना बंद कर देती हैं और उसके बाद फिर लेप्रोसी ठीक करने के लिए दूसरी दवाइयों का यूज करना पड़ता है। ये जो एमडीटी की थेरेपी है ये बेसिकली इसके अंदर एंटीबायोटिक है, रिफेम्पिसिन और डेप्सोन है। तो ये जो दवाइयाँ हैं, ये जो इसका कीटाणु है लेप्रोसी का, mycobacterium leprae, इसके अगेंस्ट है और इसके मारने के लिए आवश्यक है कि छः महीने तक बराबर दी जाए। अगर नहीं दिया जाएगा तो कीटाणु मरेंगे नहीं और कीटाणु आपके शरीर में बने रहेंगे। उससे हो सकता है कि आपको दूसरी गंभीर किस्म की लेप्रोसी हो जाए। जो ट्यूबरकुलॉइड लेप्रोसी है और जो लेप्रोमेटस लेप्रोसी है, इन दोनों के ऊपर मैं आपको दो अलग-अलग वीडियो दूंगा। तो आज की बात यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।